राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे दो बहनें कुलवती और सुखवती की कहानी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। एक गांव में एक किसान रहता था और उसकी पत्नी ने दो जुड़वा बेटियों को जन्म दिया था। घर में दो बेटियां आईं तो सबने सोचा कि चलो लक्ष्मी आई है और खूब अच्छे से उनका जो नाम रखा गया कुलवती और सुखवती। अब धीरे धीरे कुलवती और सुखवती बड़ी होने लगी। दोनों जुड़वा थीं तो दोनों को एक जैसे कपड़े, एक जैसा खाना खिलाया जाता था। दोनों अपने माता पिता की जान थीं। दोनों बहनों में प्रेम भी बहुत था। दोनों बहनें एक दूसरे की हमेशा मदद करती थीं। कुलवती और सुखवती दोनों घर के कार्यों में भी माहिर हो गई थीं। हर एक काम में अपनी माँ का हाथ बटाती, हर काम उन्होंने सब सीख लिया था। किसी चीज़ में उन्होंने ऐसा नहीं था कि कहीं ससुराल में आगे जाएंगी तो कुछ ताना उन्हें सुनने को मिले। धीरे धीरे कुलवती और सुखवती दोनों बहनें बड़ी हो गईं। माता पिता ने सोचा कि जब कुलवती सुखवती दोनों बहनों में इतना प्रेम है तो दोनों की शादी भी एक ही घर में कर देते हैं। इसलिए किसान, जिसका नाम सोहनलाल था उनके पिता का, उसने जो दूसरे गांव में एक अच्छा सा घर वर देखा जिसमें दो भाई थे, अच्छा घर गृहस्थी थी। उसमें जाकर अपनी दोनों बेटी कुलवती और सुखवती के गुणों का वखान किया और दोनों का रिश्ता तय कर दिया। समय से दोनों बहनों का विवाह हो गया। कुलवती और सुखवती ससुराल में भी बड़े प्रेम से रहती थी। धीरे धीरे समय बीत रहा था और जो कुलवती और सुखवती, कुलवती जो बड़ी थी, सुखवती छोटी थी। ससुराल में जाकर कुलवती जेठानी हो गई, सुखवती देवरानी हो गई। लेकिन कुछ समय बाद ससुराल में उनकी सासू माँ का जो देहांत हो गया। अब सासू माँ का देहांत होते ही बड़ी बहन कुलवती पर घर की जिम्मेदारी आन पड़ी। अब वह घर की मालकिन खुद को समझने लगी। ऐसा अधिकतर देखने को मिलता है, ससुराल में देवरानी जेठानियों में कम ही पटती है और अधिकतर ऐसा भी नहीं है, निभाने वाले निभाते भी हैं, लेकिन अधिकतर देखने में आता है जो सगी बहनें भी होती हैं, चाहे शादी से पहले उनमें कितना भी प्रेम रहा हो, लेकिन शादी के बाद अगर देवरानी जेठानी है तो उनमें अनबन शुरू हो जाती है।
अब सास के गुजरने के बाद चाबियों का गुच्छा कमर में लगाकर कुलवती पूरे घर में घूमती। छोटी बहन सुखवती पर जो कहती कि सारे घर के काम कराती। सुखवती बेचारी बड़ी धार्मिक प्रवृत्ति की थी, बहुत पूजा पाठ मानने वाली थी। सुखवती के जो बेचारी सारा काम करती, जैसी बहन कहती वैसा करती और कुलवती के मन में आता तो काम करती, मन में आता तो पूजा करती, अपनी मन मर्जी करने लगी। सब काम अब उसके कहने पर घर में होने लगे। धीरे धीरे समय बीत रहा था। छोटी बहन सुखवती गर्भ से हो गई और सुखवती गर्भ से हो गई और कुलवती को अभी तक कोई संतान नहीं थी। यही बात कुलवती के जलन का कारण थी, इसीलिए वह अपनी बहन से मनी मन ईर्ष्या करने लगी, क्योंकि घर में सब कहने लगे कि चलो घर में नया मेहमान आने वाला है, तो सुखवती की थोड़ी इज्जत बढ़ गई कि वह गर्भ से है। लेकिन कुलवती को तो कोई संतान नहीं थी, काफी समय बीत रहा था। अब कुलवती मन ही मन सोचने लगी, अगर सुखवती की संतान घर में आ गई तो मेरी तो वो इज्जत घर में नहीं रहेगी जो सुखवती को मिल जाएगी। मुझे तो सब बांझ कहकर बोलेंगे, क्योंकि मुझे तो कोई संतान नहीं है। छोटी बहन के संतान और बड़ी बहन के संतान नहीं है। यही सोचकर वह मन ही मन अपनी बहन से ईर्ष्या रखने लगी। सोचने लगी, जब बहन का जो बच्चे को जन्म देगी तो मैं उसके बच्चे को मार दूंगी। यही मन में उसने धारणा रख ली। छोटी बहन सुखवती तो अपनी बहन कुलवती पर जान छिड़कती थी, जैसे बहन कहती वैसे करती थी, चाहे वो अब उसकी जेठानी थी। दोनों भाइयों में भी काफी प्रेम था, व्यापार भी अच्छा चल रहा था। अब धीरे धीरे सुखवती का प्रसव का समय आ गया। वह अपनी बहन से कहने लगी, बहन मुझे तो पता नहीं है क्या होता है, तुम घर में बड़ी हो। उसके पति ने भी कहा, भाभी तुम बड़ी हो तो सुखवती का ख्याल रखना। वह कहने लगी, अरे देवर जी, मेरे होते हुए क्यों चिंता करते हो, मेरी भी तो वो बहन है, देवरानी तो पीछे है, पहले मेरी बहन है, और किसको खुशी नहीं होगी आने वाली संतान की। सुखवती ने एक बेटे को जन्म दिया। बेटे को जन्म देते ही सुखवती बेहोश हो गई और इधर कलावती ने उस नन्ही सी जान का अपने दोनों हाथों से गला घोट दिया और उसे मार दिया और कह दिया, सुखवती ने मृत बच्चे को जन्म दिया है। घर में हाहाकार मच गया। अब कुलवती अंदर ही अंदर बड़ी खुश थी। सब कहने लगे, अरे कितने दिनों बाद भगवान ने सुनी थी, और वह भी सुनी क्या, इससे अच्छा तो भगवान ना देता तो ही अच्छा था, इसने तो मृत बच्चे को जन्म दिया है। लेकिन कुलवती को तो गर्भ धारण ही नहीं हुआ। यह बात भी अब कुलवती को खटकने लगी। लोग उसके लिए भी कहने लगे।
देखो यह तो समाज है, कुछ ना कुछ बातें चलती रहती हैं। धीरे धीरे सुखवती अपने दर्द से उभर पाई और कुछ सालों के बाद उसने फिर से गर्भ धारण किया। फिर उसकी देखभाल हुई, फिर वही हुआ, उसकी बहन ने फिर उसने बेटे को जन्म दिया। उसकी बड़ी बहन कुलवती ने फिर उसको मौत के घाट उतार दिया। फिर हुआ कि बच्चे को जो जन्म के समय ही उसकी मृत्यु हो गई और इसने मृत बच्चे को जन्म दिया है। बेचारी फिर मन महसूस कर रह गई। ऐसे करते करते सुखवती ने सात बेटों को जन्म दिया और कुलवती ने सात बेटों को ही उसके मार दिया। अब सुखवती बड़ी परेशान, बिल्कुल पागलों जैसी उसकी हालत हो गई। अब उसका पति कहने लगा कि ऐसे उसने काफ़ी इलाज कराया उसका कि ऐसे क्यों होता है, काफ़ी वैद्यों को दिखाया, लेकिन उसमें कोई कमी नहीं थी। अब सुखवती बेचारी सात संतानों को खोने के बाद बड़ी दुखी रहती। उसका किसी काम में मन नहीं लगता। वह भगवान से बस यही शिकायत करती, भगवान मुझे कौन से कर्मों की सजा मिल रही है जो मेरे एक भी संतान नहीं है। उधर कुलवती जो अपने देवर को कहने लगी कि देवर जी ऐसे कैसे चलेगा, इसलिए आप दूसरा विवाह कर लीजिए। अब उस जो सुखवती का पति था वह दूसरा विवाह करने के लिए तैयार हो गया। यह सुखवती के लिए और भी बुरी खबर थी। सुखवती बेचारी पूरी तरह टूट गई। वह अपने मायके में जो उसका पति उसे छोड़कर आ गया। कुलवती और सुखवती के लिए सब कहने लगे, नाम धर दिया कुलवती, उससे तो कुल चला नहीं, एक है सुखवती जिसके नसीब में सुखी नहीं। अब दोनों बहनें, वो तो घर की मालकिन थी तो उससे तो कोई कुछ कह नहीं सकता था। अब सुखवती को मायके पहुंचा दिया। मायके में जब उसके पिता ने यह सुना तो उन्हें बड़ा दुख हुआ कि उनका दामाद दूसरा विवाह करना चाहता है। और उसकी माता ने, जो सुखवती की माता थी, उसने अपनी बेटी को समझाया, बेटी एक काम कर, तू अपने पति को एक साल के लिए मना ले और बीच में जब जितिया का व्रत आएगा तो उसकी पूजा करना और जितवाहन देवता से अपनी संतान की रक्षा के लिए दुआ मांगना। क्योंकि जितिया का त्योहार था, जिस समय उसका जो पुत्र खत्म हुआ था, उसने देखा सब औरतें पूजा पाठ कर रही हैं नदी के किनारे। सुखवती भी नदी के किनारे जाकर रोने लगी। तो जितवाहन मैया जो देवता थे, जो एक बुढ़िया माई का भेष धारण करके आ गए और कहने लगे कि बहना तू क्यों इतनी दुखी है, क्यों रो रही है? तो उसने कहा कि मैया क्या बताऊं, मेरे साथ साथ औलादें हुई हैं, साथ साथ पुत्रों को जन्म दिया, लेकिन मेरे नसीब में मेरा अपना कहने के लिए एक भी नहीं है।
बुढ़िया बनी जितिया माई कहने लगी कि बेटी तू एक काम कर, अब की बार जब तुझे गर्भ धारण हो तो तू घर में किसी को मत बताना, और जब तुझे प्रसव हो तब तू इस जंगल में चली आना और उसके बाद घर जाना, इस बात का विशेष ख्याल रखना। और वह कहने लगी ठीक है माँ जी। और वह बुढ़िया माई जितिया माता वहाँ से चली गई और सुखिया जो सुखवती थी वह अपने घर वापस आ गई। सुखवती अपने ससुराल आ गई और अपने पति से कहने लगी, क्योंकि वहाँ तो दूसरी शादी के लिए बड़े जोर शोर से तैयारियां चल रही थी। सुखवती ने अपने पति से कहा, देखो जी, मैं कोई बांझ तो हूँ नहीं जो आप दूसरा विवाह कर रहे हैं। यह तो मेरा नसीब है कि पता नहीं मेरी संतान को मरी हुई क्यों पैदा होती है, इसमें तो मेरा कोई दोष नहीं है। आप मुझे सिर्फ एक बरस का समय दे दीजिए, उसके बाद अगर मुझे फिर से मरी हुई संतान पैदा होगी तो तुम दूसरा विवाह कर लेना। सुखवती का पति भी अपनी पत्नी से प्रेम करता था, वो भी दूसरी शादी तो नहीं करना चाहता था, लेकिन वंश परंपरा को आगे बढ़ाने के लिए वह यह कदम उठाने के लिए मजबूर था, क्योंकि दोनों भाइयों के कोई संतान नहीं थी तो उनका वंश आगे कैसे बढ़ता। सुखवती की बात उसके पति ने मान ली, लेकिन जो उसकी बहन कुलवती थी वह ऊपर से खुश होने का दिखावा कर रही थी। सोचने लगी चलो एक साल की बात है, फिर भी अगर संतान होगी तो कौन सा जीवित होगी, वह भी मेरे हाथों मारी जाएगी, फिर तो इसका दूसरा विवाह करके इस सुखवती को घर से निकलवा दूंगी, क्योंकि इसके कारण मुझे बांझ का ठप्पा लग गया है, सब मुझे बांझ कहते हैं और इसके लिए सबके मन में हमदर्दी है, मुझसे कोई हमदर्दी नहीं दिखाता। वह तो अपनी बहन से मन ही मन ईर्ष्या कर रही थी। धीरे धीरे समय बीता। समय बीतने पर फिर से जो सुखवती गर्भ धारण किया, लेकिन अब की बार उसने अपने पति तो क्या बहन और पति किसी को भी नहीं बताया कि उसने गर्भ धारण किया है। धीरे धीरे वो अपना काम करती रही। धीरे धीरे जब कहते हैं कि पेट से होगी तो आगे ही आएगा, तो पेट उसका दिखने लगा। तो उसकी बहन कुलवती कहने लगी, अरे सुखवती, क्या तू कुछ आस से है? तो वो कहती, नहीं बहन, गैस बन गई है और पता नहीं क्यों पेट भी फूलने लगा है। धीरे धीरे उसने सबकी बातों को नकार दिया कि वह कोई गर्भ धारण उसने नहीं किया है। धीरे धीरे नौ महीने का समय हुआ। नौ महीने नौवें दिन उसको प्रसव पीड़ा का अनुभव हुआ। तो वह अपने पति से कहने लगी, आज मेरे साथ आप चलिए।
अपने पति को लेकर वह जंगल में चल दी, अपने दर्द को बर्दाश्त करते हुए। उसने अपने पति को भी जो यहाँ तक नहीं कहा कि उसे प्रसव पीड़ा हो रही है। चलती गई चलती गई और जंगल में काफ़ी अंदर जाने के बाद एक बहुत भारी बड़ का वृक्ष था जिसके नीचे वो बैठ गई और उसे प्रसव पीड़ा होने लगी। उसका पति भी समझ गया कि इसकी प्रसव पीड़ा, वो भी भगवान से हाथ जोड़ने लगा। सुखवती से कहने लगा, अरे सुखवती, जब तुझे पता था तो तू क्यों जंगल में आई है? तूने घर पर क्यों नहीं बताया? घर पर कुलवती सब काम आराम से निपटा देती। सुखवती कहने लगी, जी देखिए आप मेरे पति हो, अब तो प्रसव पीड़ा में जो बच्चे के जन्म देने में आप ही मेरी मदद करोगे और आपको ही मेरी मदद करनी है। और इस तरह से उसने, सुखवती ने जंगल में एक पुत्र को जन्म दिया। पुत्र को जन्म देते ही सुखवती और उसका पति बड़े प्रसन्न हुए और कपड़े में लपेटकर बच्चे को घर लेकर आ गए, क्योंकि अब सुखवती अपने बच्चे का बड़ा ध्यान रखती थी और कुछ उस पर अब जितिया माता की कृपा थी। अब कुलवती सोचने लगी, यह तो बड़ी चालाक निकली, इसने तो मुझे कानों कान खबर भी नहीं होने दी और इसका तो पुत्र जन्म ले लिया। अब तो जो चारों ओर बधाइयाँ गीत गवने लगे। अब सब कुलवती को कहने लगे, यही बांझ रह गई, अरे सुखवती को चलो एक पुत्र तो मिला। लेकिन कुलवती के मन में तो ईर्ष्या की आग लग रही थी। वह सोचने लगी, अभी तो बच्चा छोटा है, वह इसे फिर मार देगी। लेकिन अपने लिए उसे यह बर्दाश्त नहीं था कि मेरे संतान नहीं है तो किसी के भी ना हो। वह तो यही सोचती, दोनों बहनें एक जैसी रहें, मुझसे ज़्यादा मान सम्मान संतान होने का मेरी बहन को क्यों मिले। अब वह जैसे ही बच्चे को मारने की कोशिश करती, क्योंकि सुखवती तो जानती नहीं थी कि उसके बच्चों को उसकी बहन ने मारा है, वह तो उस पर पूरा विश्वास करती थी। सुखवती काम से लग जाती, लेकिन जितिया माता की कृपा तो उस बच्चे के ऊपर थी। अब सुखवती काम में होती तो कुलवती कोई भी बहाना लेकर बच्चे के आसपास घूमती, तो कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता। कभी सुखवती आ जाती, जैसे उसे मारने की कोशिश करती तो कहती, नहीं खिला रही हूँ, दूध पिला रही हूँ। कभी उसका पति आ जाता, कभी घर में कुछ ना कुछ ऐसा हो ही जाता कि कुलवती को घर में रहने पर भी सुखवती के बच्चे को मारने का मौका नहीं मिल रहा था। धीरे धीरे बच्चा बड़ा हो रहा था।
अब जो फिर जितिया व्रत का समय आया, सुखवती ने जितिया का व्रत रखा। पूजे जो अपने मन से पवित्रता के साथ उसने पूजा की। नहाए खाए के अगले दिन नवमी को उसने अष्टमी का व्रत रखा, नवमी को पारण था। वह नदी के किनारे गई, वहां जाकर उसने औरतों के साथ पूजा की। कुलवती कहने लगी तो हम भी पूजा करेंगे, तू अकेली कैसे कर लेगी? तो सुखवती कहने लगी जिनके पुत्र होते उनको तो ये व्रत रखना होता है, लेकिन तुम्हारे संतान नहीं है तो तुम भी व्रत रखो, जितिया माता तुम पर भी कृपा करेगी। लेकिन जितिया माता भी तो मन देखती हैं, सच्चे भोले आदमियों का भगवान सहायता करता है, दुष्ट लोगों से तो भगवान भी बचता है। लेकिन उसे तो अपनी करनी, उसे तो करनी का फल मिलना था। वह तो जो व्रत में कम ध्यान, उस बच्चे को मारने में उसका ध्यान ज्यादा था। अब सुखिया ने व्रत रखा जितिया माता का। पहले दिन नहाई धोई, अपना खाई और अगले दिन अष्टमी का निर्जला व्रत रखा, नौवीं में पारण किया। जितिया माता प्रसन्न हो गई। जितिया माता ने उसके घर में आकर नए नए पकवान बने, भोग लगाया और उसके जो छह पुत्र थे उनको भी, जो सात पुत्र पहले गर्भ धारण किया था और उनको जो उसकी बहन कुलवती ने मार दिया था, उन्हें भी जितिया माता के आशीर्वाद से प्राण दान मिल गया। वे भी जीवित हो गए और माँ माँ करके अपनी माँ के पास आ गए। अब तो सुखवती की जो कोई भी इच्छा अधूरी नहीं रही। वह तो बड़ी खुश थी कि उसके बच्चे बैठे हैं, जवान होने लगे हैं और उसे माँ माँ कह के घेरे हुए हैं। सारे लोग उन्हें देखने आने लगे कि देखो कैसा चमत्कार हो गया। अब जब यह चमत्कार हो गया तो कुलवती को अपने किए पर बड़ा पछतावा हुआ। वह सुखवती के पैरों में गिर गई और कहने लगी, बहन मुझे माफ कर दे, तुझ पर तो जितिया माता की कृपा हो गई, जो मरे हुए बच्चों को भी तू तेरे बच्चों को जीवित कर दिया, लेकिन मैं क्या करूं, मुझे तो प्राण दंड दे दे बहन, क्योंकि इन्हीं हाथों से मैंने तेरे बच्चों को खत्म किया था, मैंने इन्हें जान से मार दिया था, इनको मृत्यु मैंने दी है। लेकिन सुखवती तो बड़ी पवित्र महिला थी। उसने अपनी बहन कुलवती को कहा, दीदी सबसे बड़ा प्रायश्चित तो यही है कि जो इंसान अपने किए हुए कर्मों को स्वीकार कर ले, अपने पापों को मान ले कि उसने यह पाप किया है, तो आधे प्रायश्चित तो उसका तभी हो जाता है। तभी जितिया माई वहां पर प्रकट हुई और उन्होंने सुखवती को आशीर्वाद दिया और कुलवती और सुखवती दोनों उनके पैरों में गिर गईं।
कुलवती माता रानी के पैरों में गिरकर जो गिड़गिड़ाने लगी तो माता रानी ने उसे भी पुत्रवती होने का आशीर्वाद दिया और अंतर्ध्यान हो गई। अब कुलवती को अपनी करनियों का बड़ा पछतावा था कि वो कैसे अपनी बहन से नजर मिलाए, लेकिन सुखवती बड़ी समझदार थी। उसने अपनी बहन को कभी हीन भावना से गुजरने नहीं दिया। वह कहने लगी, दीदी समय समय की बात है, इन चीज़ों को मन से मत लगाओ, मेरे बच्चे भी तुम्हारे बच्चे हैं। अब तो कुलवती अपनी बहन के बच्चों को बड़े प्यार से रखती और उन्हें पूरी ममता लुटाती और वही घर अब बहुत खुशियों से भरा घर बन गया था। दोनों बहन बड़े सुख से रहती। कुलवती का घमंड चकनाचूर हो चुका था। अब नौवें महीने आते आते कुलवती ने भी गर्भ धारण किया और फिर उसने भी एक सुंदर से बच्चे को जन्म दिया। जितिया माता की कृपा से दोनों बहनों को पुत्र सुख प्राप्त हुआ। दोस्तों, अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। जिन बहनों के पुत्र नहीं हैं, हे जितिया माता, उन्हें भी एक एक पुत्र जरूर दें। बोलो राधे राधे।